दोस्तों ये खबर सुनने के बाद Akshay Kumar के फैंस बोलेंगे हमारे Akshay Kumar पुराने वाले लौट आए, भाई साहब लौट आए, अब तो धड़ाधड़ हिट पे हिट आएंगी। जैसे कि गाइस आप लोगों को पता होगा Akshay Kumar जो लगभग आप लोग कह सकते हो कि 10-12 साल पहले जिस तरीके की कॉमेडी मूवी बनाया करते थे, भाई साहब कोई तोड़ नहीं था उनका। दूसरे जो एक्टर थे वो उनके आगे पानी कम थे। लिटरली गाइस उनकी जो कॉमेडी टाइमिंग होती है, उनके जो करेक्टर होते हैं वो आउटस्टैंडिंग होते हैं। अभी मुझे एक बात आप लोग ईमानदारी से बताना, Akshay Kumar का अभी ये जो 10 साल बीता है इसमें उनकी मूवी मानता हूँ कि बहुत सारी हिट हुई है, लेकिन कोई मुझे एक ऐसा आइकॉनिक उनका रोल बताओ जिसके ऊपर मीम्स बने हों या फिर याद रखे गए हों, जिस तरीके से होती है ना गाइस कुछ ऐसी मूवी, जैसे कि आपको पता होगा हेरा फेरी, उनका जो रोल है भाई साहब दिल जीत लेता है। राजीव का रोल welcome में मतलब करेक्टर ही कुछ अलग तरीके का था। ऐसा कोई हो तो भाई साहब बता दो। हाँ भाई यहाँ पे एक बात मानूंगा, केसरी में उनका जो रोल था अलग था, काफ़ी अच्छा था। लेकिन कहने की बात यह है कि Akshay Kumar जी guys, Akshay Kumar comedy timing में काफ़ी लाजवाब थे, काफ़ी अच्छे थे और समय समय पे उन्हें काफ़ी सारे लोग बोलते थे कि आपको करनी चाहिए कॉमेडी मूवी, जिस तरीके से वो पहले करते थे, जैसे कि आवारा पागल दीवाना, हेरा फेरी पार्ट टू, यहाँ पे welcome. तो गाइज अभी कुछ ऐसी खबर आई है जिसको सुनने के बाद बल्ले बल्ले हो जाएंगे। देखो भाई बहुत समय से हेरा फेरी पार्ट थ्री भाई अटकी हुई है। फिरोज नाडियाडवाला जो है गाइज वो इस मूवी के लिए Akshay Kumar के सामने कितना गाइज वो रिक्वेस्ट किए, लेकिन Akshay Kumar अपने बिजी शेड्यूल हो या फिर उनका एक कसम हो कि वो कॉमेडी मूवी बहुत कम करेंगे, उसके वजह से उनकी मूवी अटकी रही। और गाइज फैंस ने बीच में, जी गाइज फैंस ने बीच में Akshay Kumar को छोड़ के नडियाडवाला, यहाँ पे परेश रावल, अभिषेक बच्चन, जॉन अब्राहिम को जब ले रहे थे, अनाउंसमेंट भी हो गई थी आपको पता होगा, तब फैंस ने सिरे से नकार दिया, भाई अक्षय नहीं तो हेरा फेरी नहीं। तो वहां पे देखो भाई नुकसान होगा, इसीलिए उन लोगों ने उस वक्त मूवी को रोक दिया। अभी गाइस बीच में खबर आई थी कि इंटरेस्ट दिखा रहे हैं Akshay Kumar, लेकिन दोस्तों एक साल में चार मूवी जब फ्लॉप हुई तो Akshay Kumar को याद आ गए उनके हेरा फेरी के रोल या फिर welcome का रोल या फिर मतलब आवारा पागल दीवाना का रोल। तो कहने की बात गाइस ये है कि Akshay Kumar आपको वही लाफ्टर के दुनिया में लेके जाएंगे एक बार फिर से, क्योंकि न्यूज़ का कहना है कि फिर हेरा फेरी पार्ट थ्री हो या फिर welcome part three हो या फिर आवारा पागल दीवाना पार्ट टू हो, इन सभी मूवी के ऊपर काम शुरू होने वाला है। Akshay Kumar जल्दी अनाउंसमेंट दोस्तों करते हुए दिखाई देंगे। देखो भाई पर्सनली मैं welcome part three और फिर हेरा फेरी पार्ट थ्री के लिए दोस्तों बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, क्योंकि ये मूवी हमारी पर्सनल फेवरेट है। जैसे कि आप लोग आप लोगों को पता होगा कि फिर हेरा फेरी के दोस्तों एक से एक एक से एक जो मेम्स है वो कितने वायरल हुए।
चाहे वो हो पैसा ही पैसा होगा, और भी बहुत सारे हैं जो ऐसे मीम्स जो गाइज मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। हालांकि उनकी बहुत सारी कॉमेडी मूवी है, जैसे कि भागम भाग आप ले सकते हो, गरम मसाला जो प्रियदर्शन के साथ उन्होंने दी है, वो एक भाई साहब जो डिकेट था वो एक दौर ही अलग था, जब Akshay Kumar की कॉमेडी टाइमिंग और हमारी हंसी की टाइमिंग, मतलब कहने की बात यह है कि भाई वही जो दौर है वो वापस आने वाला है। Akshay Kumar तीन खतरनाक कॉमेडी फ्रेंचाइजी में आपको देखने को मिलेंगे और जल्द ही इसकी अनाउंसमेंट भी होने वाला है। अभी देखो भाई, Akshay Kumar इस वक्त जिस जहां खड़े हैं, अभी ये साल तो उनका बिल्कुल ही बर्बाद हो गया। हालांकि कहने के लिए पांच मूवी आई है, लेकिन चार मूवी बॉक्स ऑफिस में औंधे मुंह गिरी, फ्लॉप डिजास्टर रही। इसके अलावा एक ओटीटी में आई, वो रीमेक थी। और आपको पता है कि आने वाले समय में Akshay Kumar के पास रीमेक बहुत ज़्यादा है, जैसे कि आपको पता होगा 2023 में उनकी पिटारे में से तीन मूवी तो रीमेक ही निकलेगी। एक आपको पता है सूर्यराई पोटरू का रीमेक, एक मलयालम ड्राइविंग लाइसेंस का रीमेक, और भी गाइस दो रीमेक बताया जा रहा है कि है, और एक एक तो आपको पता है कि शिवाजी का किरदार को निभा रहे हैं। तो कहने की बात यह है कि आएगी तो उनकी 2023 में चार मूवी, लेकिन कोई ऐसी खतरनाक सी कॉमेडी मूवी नहीं होगी। अगर फिर Hera Pheri3 में वो गाइज आते हैं और अनाउंसमेंट होती है तो मेरे हिसाब से भाई एक बड़ा यहाँ बूस्ट मिलने वाला है। और फ्रेंचाइजी गाइज ऐसी है कि हम हमारे जो बचपन है हमने किस तरीके से उस मूवी को यार पसंद किया था, तो ये मूवी अलग ही लेवल में बॉक्स ऑफिस को फाड़ेगी और Akshay Kumar को पुराना स्टारडम मिलेगा। आपका क्या है इस न्यूज़ पे कहना, बताओ कमेंट पे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।